हेलो एवरीवन, आज हम जयशंकर प्रसाद जी की जीवनी करेंगे। तो इसमें यहाँ पर देखो, सबसे पहले ये छायावाद के प्रवर्तक कवि कहे जाते हैं। सबसे याद रखने की बात यह है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं इनके जन्म से। इनका जन्म सन अठारह सौ नवासी में हुआ था, काशी के सुप्रसिद्ध वैश्य परिवार में, और मृत्यु सन उन्नीस सौ सैंतीस में हुई है। इनके शिक्षा के बारे में यदि हम बात करें तो विद्यालय शिक्षा केवल आठवीं कक्षा तक प्राप्त कर सके, परंतु स्वाध्याय के द्वारा यानी खुद के अध्ययन के द्वारा उन्होंने संस्कृत, पाली, उर्दू और अंग्रेजी भाषाओं का गहन अध्ययन किया। वे इतिहास, दर्शन और पुरातत्व के प्रकांड विद्वान थे, यानी बहुत बड़े विद्वान थे। उनकी रचनाओं पे हम आ जाते हैं। प्रारंभ में उन्होंने कलाधर नाम से, उपनाम से यानी उनका अलग नाम था, से ब्रज भाषा में कविताएं लिखी। बाद में खड़ी बोली में कविता के साथ नाटक, उपन्यास और कहानी, निबंध आदि विधाओं में भी लेखन कार्य किया। उनका काव्य संग्रह यानी कविताओं का जो संग्रह है उसमें झरना, आंसू, लहर, कानन कुसुम, पथिक और कामायनी। नाटक की बात करें तो अजातशत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, राजश्री और ध्रुवस्वामिनी आदि हैं। निबंध संग्रह में काव्य और कला तथा अन्य निबंध आते हैं। कहानी संग्रह में आंधी, इंद्रजाल, छाया, प्रतिध्वनि, आकाशदीप। साहित्यिक विशेषताएं जो हैं इनकी, भाव और विचार पक्ष की बात करें तो उनके साहित्य में राष्ट्रीय जागरण का प्रमुख स्वर है, ये याद रखने के लिए है हमारा। उन्होंने अपने नाटकों में भारतीय दर्शन और संस्कृति के गौरव का चित्रण किया, यानी कि भारतीय संस्कृति को दर्शाया है। उनके काव्य में सभी छायावादी तत्वों जैसे प्रेम, सौंदर्य, कल्पनाशीलता, अभी ये जो बात हमने यहाँ पर की थी ना, वो यहाँ आ जाती है। ये और मन की गहन अनुभूतियों का चित्रण हुआ है। छायावादी कवि किसे कहते हैं? जो मन के बारे में बात करते हैं या कल्पनाशीलता की बात करते हैं, फैंटेसी की बात करते हैं। तीसरा जो पॉइंट आता है, उनके साहित्य में मानवीय करुणा और प्रेम जैसे मूल्यों का समावेश है। कला पक्ष की यदि हम बात करें, इससे संबंधित प्रश्न भी आ जाता है। उनके काव्यों में विषयों के अनुरूप संस्कृत निष्ठ खड़ी बोली का प्रयोग हुआ है। उनके नाटकों में अनेक प्रकार की शिल्प विधि का योग है। बिंब योजना और प्रतीक विधान उनकी कविता के प्रमुख गुण हैं। बिंब योजना क्या होता है? किसी बात को कहते हुए उसका चित्र सा बन जाना। उनकी कविताओं में नवीन अलंकारों का सुंदर प्रयोग हुआ है।
नए नए अलंकार प्रयोग करते हैं। कविताओं और गीतों में संगीत यानी गाने लायक जो तत्व है वह आपको घुला मिला मिलता है। तो आज हमने जयशंकर प्रसाद जी के जीवनी के बारे में संक्षेप में जाना है और ये उनके मुख्य बिंदु हैं याद रखने के लिए। ये आपके हर एग्जाम में काम आने वाले हैं और आगे के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काफ़ी काम आएंगे, तो आप इन्हें ज़रूर ध्यान रखिए। Thank you for watching.